हेलो दूस्ते आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल आई टी आई लेक्ट्रो हमें जहां हम बाते करते हैं और सीखते हैं इलेक्ट्रिक मशीनों एक योग पेंज तता उससे जुड़े सिधानतों के बारे में तो आइए सुरू करते हैं आज की वीडियो में हम देखेंगे तार्बन आर्क लैंप, LED, CFL, हलोजिन लैंप तता मेटल हलाइट लैंप के बारे में ये सारे लैंप भी बहुत उप्योगी हैं तता भीने-भीनेकारियों के लिए उप्योग के जाते हैं साथ ही इन सभी नैम की संदर्शना, कारप्रणाली तथा इनके कुछ important questions जो कई बार आईटिया के लैम में पूछे जा चुके हैं वह भी देखेंगे आईटिया सिनेपर्स के अनुसार प्रदीप्ति के अंतर गताने वाले सभी टॉपिक्स पर हमने वीडियो बनाया हैं करते हैं आज का टॉपिक सबसे पहले हम देखेंगे कार्बन आर्क लैंप कार्बन आर्क लैंप जैसा कि चित्र में हमें दिखाई दे रहा है कार्बन आर्क लैंप में दो इलेक्टोड होते हैं जो कि एक दूसरे से 0.6 cm की धुरी पर रखे जाते हैं जब हम इस लैंप में DC सप्लाई का उपयोग कर रहे होते हैं तो इस लैंप में उपयोग होने वाला धनात्मक इलेक्टोड की मोताई रिरात्मक इलेक्टोड से दो गुनी रखी राती है और जब यही लैंप हम एक ही सप्लाई के साथ उपयोग करते हैं तो दोनों आर्ग उत्पन होता है और लैंग प्रकासित होने लगता है। उत्सरजित किये हुए प्रकास का 85% भाग धनात्मक इलेक्टरोट से, 10% भाग रिनात्मक इलेक्टरोट से, तथा केवल 5% भाग आर्ग से आर्ग ग्वारा उत्पन किया जाता है। दनात्मक इलेक्टरोड पर उत्पन उसमा अधिक होती है क्योंकि रिनात्मक आयंग हलके होते हैं जिस कारण वह तेजी से धनात्मक इलेक्टरोड से चकराते हैं धनात्मक इलेक्टरोड का तापमान प्रतिसो डिग्री से 4000 डिग्री सेल्सियस होता है जब कि धनात्मक इलेक्टरोड का तापमान पचीसो डिग्री सेल्सियस होता है कार्बन आर्क लैंब की प्रदीप्टी दक्षिता 20 नुमेंट प्रतिवाट होती है तथा इस आर्क लैंब का उप्योग सिनेमा प्रोजेक्टर सर्ष राइट में किया जाता है तक में तक मैं आएं अब हम हलूजेन लैम के बारे में दिखते हैं यह एक incarnिस्अड लैंड का ही प्रकार होता है आकार बहुत चोटे होते हम लेकिन बहुत उच दक्षिताह के होते हैं और सोय के दूदिया सफेज रंग का प्राका सषजित करते हैं उच्चिताप और उच्च पर कारे करने हैं तो इन्हें quartz के कांच का आवरण में बनाया जाता है ट्यूब के अंदर उच दाप पर हेलोजन गैस बरी जाती है आईए अब हम हेलोजन लैम की कारपड़ाली देखते हैं हेलोजन लैम टंगस्टन हेलोजन पूरनर जनक सिध्धान पर कारे करता है टंगस्टन हेलोजन पूरनर जनक सिध्धान क्या होता है जैसे ही हम लैम को सप्लाई प्रदान करते हैं तंगस्टन के कंड फिलामिंट से वास्पित होपर बल्व की रिवारों के साथ चिपक जाते हैं और हेलोजन छोटे-छोटे कंडों में विभक्त होकर आणविक हेलोजन बन जाते हैं आणविक हेलोजन और वास्पित टंगस्टन के कंड आपस में मिलकर टंगस्टन के हलाइट बनाते हैं बल्व के उच्छे तापमान के कारण टंगस्टन हेलाइट वास्पित होकर पुन अस्टन हेलाइट बनाते हैं और यही प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है जिसके कारण हमें प्रकास प्राप्त होता है हेलोजन लैंब 500 वाट से 50 किरो वाट टक के बनाये जाते हैं आईए अब हम compact fluorescent lamb के बारे में देखते हैं जिसे हम normally CFL भी कहते हैं आईए इसकी संजशना समझते हैं इसमें एक visagen tube होती है जो की वक्राकार की होती है उसके साथ electronic choke का उप्योग किया जाता है विशजन tube में mercury बरी जाती है इन candy scent lamb की तुल्ला में यह lamb 8 से 10 गुना अधिक 10 प्रकास सचित करते हैं यह lamb 3 वाट से 80 वाट तक की rating के बनाये जाते हैं CFL का मुख्य उप्योग घरेलू तथा ओध्योविक संस्थानों पर किया जाता है आए अब हम CFL lamb की कारपरणाली देखते हैं जैसे ही lamb को supply परदान करते हैं उसके अंदर भरे mercury के तेजित electron बंदों से मुक्त होकर दोनों electrode के मत्रवाहित होने लगते हैं यह मुक्त इलेक्ट्रों ज्यादा देर तक मुक्त तवस्था में ना रहकर अपनी नीम नोर्जा इसतर की और वापस जाते हैं वापस जाते समय यह पराबैगनी प्रकास किरने उस सरजित करते हैं जो कि फॉस्फर की परतवारा अफ्सोसित कर ली जाती है तथा लायम प्रकास उस सरजित करता है जो कि कारेकारी आयू 6,000 गंटे से 15,000 गंटे तक होती है यह मुक्त दो प्रकार के होते हैं इंटिकेटरड़ और नौन इंटिकेटरड़ चेफल में ट्यूब तथा चोग एक ही उनिट में लगाया जाते हैं जबकि नौन इंटिकेटरड़ 3FL खराब हो जाते हैं तो उन्हें चोक और ट्यूब दोनों के सहीद बदलना पड़ता है लेकिन नौन इंटिकेटरड़ चेफल में ट्यूब के खराब होने पर हम ट्यूब को अलग से बदल देते हैं ब्लास्ट को बदलने की जरुवत हमें नहीं होती है आईए अब हम ला तो किता गैलियम आर्चेनी, गैलियम फास्टेट तता गैलियम आर्चेनो फास्टेट सेमी कंड़क्टर के बनाये जाते हैं नौर्मल डायोड सिलिकॉन जैसे सेमी कंड़क्टर से बनाये जाते हैं परन्तु सिलिकॉन पारदर्सी नहीं होते हैं जिसके कारण इनसे प्रका सर्जन नहीं हो सकता, इसलिए हम LED बनाने के लिए सिलिकॉन सेमिकंडक्टर का उपयोग नहीं करते हैं, LED में फिलामेंट का उपयोग नहीं किया जाता है, जिस कारण लैंब को कम धारा की आविशकता होती है, और वह जल्दी स्टार्ट हो जाता है, फिलामेंट नहीं होने के कारण या लैंब गरम नहीं होते हैं, और इस लैंब को तेजी से ओन ओफ किया जा सकता है, आईए, अब हम LED लैंब की कारण पर नाली देखते हैं, लैंब को जैसे ही सप्लाई बदान करते हैं, इलेक्ट्रॉन अतिरिक तूर्जा प्राप्त करके बेरियर जंक्शन क्रॉस करते हैं, जंक्शन के पी सेमिकंड़क्टर साइड में होल से जाकर सायोगित होते हैं, इलेक्ट्रॉन के होल से सैयोजित होते ही अतिरिक तूर्जा निकलती हैं, यही उर्जा उसमा तथा प्रकास के रूप में लैंब से हमें प्राप्त होती हैं, इस लैंब की कारेकारी आयू, इनकेंडिसेंट लैंब तथा CFL की तुलना में बहुत होती हैं, और लगबग 50,000 घंटे होती हैं, LED लैंब से लाल, नारंगी, पीला, हरा तथा अधिस इंफारेट प्रकास उसरजित होता हैं, LED लैंब का उप्योग, इलेक्ट्रोनिक सरकीट उपकरनों में, इंडिकेटर के रूप में तथा घरेलू प्रकास ववस्था में भी किया जाता हैं, आईए अब LED के कुछ प्रकार देखते हैं, जैसे एक रंग LED, दो रंग LED और बहुरंग LED, आईए अब इनके बारे में समझते हैं, एक रंग LED में forward voltage को बदल कर, हम उत्सरजित प्रकास के रंग को परिवातित कर सकते हैं, जैसे यदि forward voltage 1.8 volt है, तो हमें लाल रंग का प्रकास प्राप् इसी प्रकार दो रंग LED में, दो LED को anti-palal connect करते हैं, और इनकी बाइसिंग बदल बदल के हम इसे उत्सरजित प्रकास के रंग को नियंतित करते हैं, इसी प्रकार बहुरंग LED में, दो एनोड तथा एक cathode के साथ धारा के मान में परिवर्टन करने पर हमें भिन रंग के प्र प्रकास प्राप्थ होते हैं, जैसे अगर LED 1 में 0 मिली एंपियर धारा प्रवाहित की जाए और LED 2 में 15 मिली एंपियर तो हमें 15 मिली एंपियर तो हमें लाल जंग का प्रकास प्राप्थ होगा, इसी प्रकार अगर हम पहली LED में 15 मिली एंपियर करें दें और दूसी LED में 0 मि तो इस में एक अंत्रिक कांच का आवरं होता है जो कि क्वार्ट्स का बना होता है जो कि बोरो सिलिकेट कांच का बना होता है इसमें दो मुख्य लेक्टोड एक सायक उलेक्टोड होता है इस के अलावा इस में एक चोक तथा एक प्रतीरोध होता है, कांच के जिताँ आवरण के अंदर हेलाइड मर्करी तथा आरज़द गैस भरी होती है ह्याईए बन मेटल हेलाइड लेंप के कारपधना साली देखते हैं सरपथम लैंप में इस हायक एलेक्ट्रोड और एक मुख्य एलेक्ट्रोड के मद्धे वोल्डिज पिदान किया जाता है जिसके कारण इनके मद्धे आहल पुत्पन हो जाता है और लैंप का तापमान बढ़ने लगता है तापमान बढ़ने से मरकरी का वास् सप्पिकरण हो जाता है तो दोनों मुख्य इलेक्टरोड के मद्ध विसेजन प्रक्रिया प्रारम हो जाती है तथा लैंब फूर्ड प्रकास उस्जित कने लगता है लैंब के चालू होने के बाद सहायक इलेक्टरोड के सिर्णी में उच प्रतिरोज जुड़े होने के कारण सहायक इलेक्टरोड में धारा का मान कम हो जाता है और वह परिपत से बाहर हो जाता है लैंब में उपियों किये जाने वाले हैलाइड, सोडियम, थैलियम तथा इसकेंडियम, डिस्प्रोसियम, आयोडाइड का मिश्रण होते हैं मेटल हलाइड लैम का कारेकारी तापमान 1000 डिग्री सेंटिग्रेट होता है तथा इसका कारेकारी दाप 3-4 वायोमनली दाप होता है अभी तथ हमने कारबन आर्क लैम, LED, CFL, हलोजन लैम तथा मेटल हलाइड लैम की संदर्शना और कारपनाली देखी आईए अब उससे जुड़े कुछ important questions देखते हैं जिसमें पहला है मेटल हलाइड लैम का बाहा अवरन बोरो सिलिकेट काज का क्यों बना होता है options है a. प्रकास प्रभाव बढ़ाने के लिए b. बाहरी तापमान को सहने के लिए c. वाईउमनली दाप सहने के लिए d. लैम से पराबैगनी विकरन कम करने के लिए इसका सही answer है option d. लैम से पराबैगनी विकरन कम करने के लिए अप्शन से a. धनात्मक इलेक्टोड मोटा, b. रिनात्मक इलेक्टोड मोटा, c. धनात्मक इलेक्टोड पतला, d. दोनों समान मोटाई के इसका सही answer है option a. धनात्मक इलेक्टोड मोटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, CFL की कारेकारी आयू होती है, ओप्शन से A, 25-12,000 घंटे, B, 4,000-13,000 घंटे, C, 6,000-14,000 घंटे, D, 6,000-15,000 घंटे, तो इसका सही एंसर है, ओप्शन D, 6,000-15,000 घंटे नेक्स्ट क्वेश्चन है, LED फ्लेट लाइट का सब्ति गुणफ होता है, ओप्शन है, A, 1, B, 0.6, C, 0.8, D, 0.95, इसका सही एंसर है, ओप्शन D, 0.95 नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका सही एंसर है, ओप्शन D, 1.8 वोल्ट नेक्स्ट है, CFL लाइब तापमान के प्रती डेस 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 होता है, ओप्शन है, A, गरम, B, समेदन से, C, खराब, D, इनमे से कोई ने, इसका सही एंसर है, ओप्शन B, समेदन से नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैलोजन लैम उप्योग किया जाता है, ओप्शन है, A, हवाई अधे, B, रेलवे स्टेशन, C, प्रताशनी, D, सभी डेस, इसका सही एंसर है, ओप्शन D, सभी जगा Next question है, halogen lamp के अंदर भरी जाने वाली gas होती है Options है A, Nisky gas, B, halogen gas, C, दोनो, D, इन में से कोई नहीं जिसका सही answer है, Option C, दोनो Next question है, Carbon arc lamp में air gap होता है, डैस डैस सेंटीमीटर Options है A, 60 cm, B, 6.0 cm, C, 0.6 cm, D, इसका कोई निस्चित्मान नहीं होता है तो इसका सही answer है, Option C, 0.6 cm Next question है, LED की कारे-कारी आयो, CFL तता filament lamp के तुलना में जैस जैस होती है Options है A, अधिक, B, कम, C, समान, D, इन में से कोई नहीं तो सही answer है, Option A, अधिक Next question है, CFL द्वारा इन candies and clam की तुलना में कितने गुना प्रकास होताजित किया जाता है Option A, 11-20, B, 10-20, C, 7-10, D, 8-10 इसका सही answer है, Option D, 8-10 गुना Next question है, Flores and Tube को केवल सरल रेखी अत्वा वित्ती आकार का बनाया जा सकता है Option से A, सत, B, असत, C, किसी भी आकार का बनाया जा सकता है, D, इन में से कोई नहीं तो सही option है, इसका A, सत, यह सभी questions बहुत important है, आप सभी ने ध्यान में रखें अब तक हमने प्रदिप्ती से संबंदित सभी topic देखें हैं, जो कि आपको हमारे channel में, playlist में मिल जाएंगे आप सभी उसे जरूर देखें, अगली वीडियो में हम मापक यंत के बारे में देखेंगे आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, तो उसे like करें, topic से संबंदित कोई भी doubt हो, तो आप comment section में comment करके हमसे पूछ सकते हैं ITI Electrition से संबंदित और वीडियो देखने के लिए हमारे channel ITI Electro Hub को subscribe करिए, thank you